आदर, अदाब, अभिनंदन, आभार, नमस्कार। मैं शुभम कुमार स्वागत करता हूँ सभी का SHUBHAM SHIKSHA के इस यूट्यूब चैनल पे। कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूँ आप लोग कुशल मंगल होंगे। So welcome to the ninth lecture of series Nishchay mathematics, जिसमें आज हम लोग पढ़ने वाले हैं इंटरवल। ठीक है, आपका फंक्शन का स्टार्टिंग पॉइंट ये रहा इंटरवल। इसमें हम लोग बात करेंगे आज टाइप्स ऑफ इंटरवल और उसके ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन थोड़ा देखेंगे कैसे उसको ग्राफ पे प्लॉट करते हैं वगैरह। ठीक है, ग्राफ पे कैसा इसका व्यू रहता है उसको देखेंगे हम लोग। चलिए शुरू करते हैं। देखिए इंटरवल क्या होता है। Interval is a set of real number that contain all real number lying between any two number of the set. कोई दो नंबर के सेट के बीच का सभी रियल नंबर के, के बारे में बताना आपका इंटरवल कहलाता है। इंटरवल चार तरीके का होता है। पहला होता है क्लोज इंटरवल, जिसको कि आपका मार्क पॉइंट से डिनोट करते हैं, यानी कि ऐसा पॉइंट जो कि पूरा फुल हो, ठीक है, यानी कि भरा हुआ पॉइंट से, ठीक है, बोल्ड पॉइंट से। और लिखने का तरीका होता है क्लोज ब्रैकेट, देख रहे हैं ना, इसको बोलते हैं क्लोज ब्रैकेट, इसको बोलते हैं ओपन ब्रैकेट। ठीक है, ओपन का साइन ये भी ओपन ब्रैकेट है। मान लीजिए कोई लिखा हुआ है this is close A into close B and this is open A into open B. ठीक है, ये भी ओपन का साइन है, लेकिन ओपन का साइन ये और नहीं होता है, यूजुअली आपको ऐसा दिखेगा ए कॉमा बी, मतलब कॉमन जो होता है आपका कॉमा, कॉमन जो आपका ब्रैकेट होता है वो उस तरह का आपको दिखेगा। देखिए जब क्लोज इंटरवल होता है और क्लोज इंटरवल में अगर ए और बी लिए हैं, मतलब ए भी होगा इसमें और बी भी होगा इसमें। ठीक है, ओपन इंटरवल की बात करते हैं, ना इसमें ए होगा ना इसमें बी होगा। ठीक है, क्लोज ओपन की बात करें तो ए होगा बी नहीं होगा, और ओपन क्लोज की बात करें तो ए नहीं होगा बी होगा। कैसे होगा नहीं होगा बोल रहा हूँ, देखिए जो ब्रैकेट क्लोज वाला है इसका मतलब वो जो वैल्यू आपको है वो लेना है, और जो ओपन है, देखिए ये वाला क्लोज हुआ ए इंटू ए और बी ऐसा रहा कॉम ए वाला, इसका मतलब ये ए लेना है बी नहीं लेना है। ऐसा रहा ए कॉमा बी तो ए भी नहीं लेना है और ना बी लेना है। ठीक है, वैल्यू में ना ए लेना है ना बी लेना है, और दोनों बंद रहे तो ए भी लेना है बी भी लेना है, और जो जो साइड खुला रहे उसको नहीं लेना है। तो इंटरवल टोटल चार टाइप का होता है। पहला क्लोज इंटरवल जिसमें कि A and B both included, open interval जिसमें कि A and B both excluded, close open में ए इंक्लूडेड बी एक्सक्लूडेड, और ओपन क्लोज में ए एक्सक्लूडेड बी इंक्लूडेड। ठीक है, अब क्या क्या बोल दिए कुछ समझ में नहीं आ रहा है, चलिए एग्जाम्पल से देख के समझते हैं। देखिए जैसे ऐसा दिया हुआ है कि एक्स बिलोंग टू, जैसे ये आपको ई दिख रहा है ना, रेड कलर से जो ई दिख रहा है वो क्या होता है, इसको बोलते हैं हम लोग बिलोंग्स टू। ठीक है, बिलोंग्स टू पढ़ाएंगे जब आपको सेट तब बताएंगे कि बिलोंग्स टू क्या है। देखिए अगर मान लीजिए एक्स बिलोंग करता है एक close interval two comma three में, मतलब टू को भी लेना है और थ्री को भी लेना है, मतलब वैल्यू जो होगा वो टू और थ्री के बीच में होगा, मतलब टू से जो एक्स होगा वो बड़ा होगा या बराबर होगा और थ्री से छोटा होगा या बराबर होगा। जो एक्स का वैल्यू होगा वो टू या तो टू होगा, देखिए ना, या तो टू होगा बंद है ना, या तो टू होगा या टू से बड़ा होगा या थ्री होगा या थ्री से छोटा होगा। बात समझ रहा है ना, एक्स का वैल्यू ये हो गया। तो ये मतलब हुआ क्लोज इंटरवल का, मतलब यहाँ पे दो का वैल्यू हम ले सकते हैं, आप यहाँ बोल सकते हैं एक्स इक्वल टू टू और एक्स इक्वल टू थ्री भी बोल सकते हैं। ठीक है, इसकी बात करें, इसमें देखिए क्या है, एक आपका बंद है, एक आपका खुला हुआ है, मतलब आपको दो को लेना है। देखिए टू पे क्या है, ये वाला ब्रैकेट है, और थ्री पे क्या है, ओपन ब्रैकेट है ना, ऐसा वाला इंटरवल दिया हुआ है। मतलब टू के वैल्यू को लेना है, मतलब जो एक्स होगा या तो टू होगा या टू से बड़ा होगा, और एक्स जो होगा थ्री तो नहीं होगा लेकिन थ्री से कम हो सकता है। थ्री को नहीं लेना है, थ्री से कम का जितना वैल्यू है सब जो है एक्स के अंदर आ सकता है। समझ में आया? ये था आपका क्लोज ओपन। अगला देखिए, दोनों ओपन की बात करें, देखिए x belongs to two comma three, जिसमें टू भी नहीं लेना है और थ्री भी नहीं लेना है, इसलिए टू के ऊपर आपका खाली ब्रैकेट है और थ्री के ऊपर भी खाली डब्बा दिया हुआ है। मतलब जो एक्स का वैल्यू है वो टू नहीं है, टू से बड़ा है, और वो थ्री भी नहीं है, थ्री से छोटा है। समझ गए? चलिए अगला देखते हैं। अगला ऐसा रहा अगर x belongs to two close open bracket और थ्री क्लोज ब्रैकेट, इसका मतलब ये हुआ टू को नहीं लेना है और थ्री को लेना है, ठीक है। टू को नहीं लेना है और थ्री को लेना है, मतलब एक्स का जो वैल्यू होगा टू से तो बड़ा होगा लेकिन या तो थ्री हो सकता है या थ्री से छोटा होगा, ठीक है। ये बात समझ गए। उसके अलावा जो आज बतानी है एक बात, वो है आपका क्या कि इसे मान लीजिए अगर ऐसा रहा इन्फिनिटी, इन्फिनिटी क्या है और माइनस इन्फिनिटी क्या है, ठीक है। माइनस इन्फिनिटी मतलब जो एक्स एक्सिस में लास्ट तक चले जाइए माइनस एक्स में, और प्लस एक्स में जो लास्ट तक चले जाइएगा, जो लास्ट वैल्यू होगा वो उसको बोलेंगे हम लोग पॉजिटिव इन्फिनिटी। तो निगेटिव हो या पॉजिटिव इन्फिनिटी हो, both are in open bracket, both are in open bracket. इसको क्या लेंगे हम लोग, ओपन ब्रैकेट में लेंगे। हमेशा क्या लेंगे इसको, ओपन ब्रैकेट में लेंगे, चाहे वो प्लस इन्फिनिटी हो या माइनस इन्फिनिटी हो, always taken in a open bracket. समझ में आ गया? चलिए, सो उम्मीद करते हैं आपको इंटरवल समझ में आ गया। Thank you so much for watching, keep learning, do subscribe my channel. If you like the session hit the like button, and if you have a time please then you can share me और my video also. Thank you so much for watching. Uh, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care and keep learning.